अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, मेरा नाम है आसिफ अली और रेडी टू रीड में आपका स्वागत है। फ्रेंड्स, आज लेनिन की वन हंड्रेड नाइनटीन्थ बर्थडे एनिवर्सरी है, इसलिए मैंने इन पर आज लेक्चर अपलोड किया है। So let's start the lecture. लेकिन लेक्चर स्टार्ट करने से पहले मैं कहूँगा कि आप मेरा चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए। इसमें हम देखेंगे, आज लेक्चर आपके पास दो पार्ट्स में आएगा। फर्स्ट पार्ट में हम इनकी अर्ली लाइफ को देखेंगे और इन्हें एग्जाइल किया जाता है साइबेरिया, वो देखेंगे और इनके पॉलिटिकल कैरियर के बारे में समझेंगे। नेक्स्ट वीडियो में हम Russian revolution के बारे में बात करेंगे और इनके जो डेथ होती है वहाँ तक की बात करेंगे, और जब ये USSR के प्रेसिडेंट बनते हैं वहाँ तक की बात करेंगे नेक्स्ट वीडियो में। इस वीडियो को अब हम शुरू करते हैं। सो, लेनिन का जन्म टेंथ अप्रैल 1870 में हुआ था सिम्बर्स्क में, जो वोल्गा नदी के किनारे है। इनके पिता थे इलिया निकोलाय विच उलियानोव और इनकी माता थी मारिया अलेक्जेंड्रा ब्लैंक। इनके पिता एक रिस्पॉन्सिबल पोजीशन थे एजुकेशन सर्विस में और इनकी जो माता थी वो लैंड ओनिंग क्लास से थी और वो एक यहूदन थी, जीव थी वो एक। बचपन में लेनिन को वोलोदिया कहा जाता था। वो थर्ड चिल्ड्रन थे, आउट ऑफ एट चिल्ड्रन में से वो थर्ड चिल्ड्रन थे, वो थर्ड चाइल्ड थे। अब हम लेनिन की बायोग्राफी को समझने से पहले हमें ये पढ़ा समझना पड़ेगा कि Russia में उस वक्त क्या हालात थे। तो 1856 के बाद क्या किया रशियन ज़ार ने, वहाँ पर सेल्फडम जो था वो 1856 के बाद Russia कैपिटलिस्ट मॉडल्स को कॉपी करने लगता है ब्रिटेन, फ्रांस और जर्मनी की तरह। उनकी तरह Russia भी कोशिश करता है कैपिटलिस्ट बनने के लिए। और ब्रिटेन, जर्मनी, फ्रांस में इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन आ चुका होता है और Russia में उस वक्त नहीं आया होता है। 1860 में रशियन ज़ार अलेक्जेंडर सेकेंड वो सर्फडम को अबोलिश कर देते हैं और कुछ स्टेप्स लेते हैं towards establishment of local self government पर, लोकल सेल्फ गवर्नमेंट बनाने के लिए। उस वक्त कैपिटलिज्म की वजह से लोगों पर, वर्कर्स पर और पीजेंट्स पर बहुत ज़्यादा जुल्म होता था, जिसकी वजह से सोशलिज्म और कम्युनिज्म भी बहुत बहुत ज़्यादा था वहाँ पर, क्लाइमैक्स पर था यूरोप में। फ्रेंच रेवोल्यूशन आ चुका था और फ्रांस वाले फिर भी ट्राई कर रहे थे एक नया रेवोल्यूशन लाने के लिए, क्योंकि फर्स्ट रेवोल्यूशन से वो खुश नहीं थे। Russia में जो सर्फडम अबॉलिश हुआ था उसकी वजह से सिर्फ पीजेंट्स को ही थोड़ी बहुत राहत मिली थी, लेकिन पीजेंट्स के इतने ज़्यादा एजुकेटेड नहीं थे कि वो रेवोल्यूशन कर सकें। रेवोल्यूशन सिर्फ यूथ कर सकते थे जो माइनॉरिटी में थे, जो बहुत कम थे, और एजुकेशन हासिल करना था। 1886 में लेनिन के फादर की डेथ हो जाती है ब्रेन हेमरेज की वजह से।
लेनिन ऑर्थोडॉक्स टाइप की एजुकेशन हासिल करते हैं until the age of eighteen, अट्ठारह साल की उम्र तक ऑर्थोडॉक्स टाइप की एजुकेशन हासिल करते हैं सिम्बर्ग्स में ही। और फिर वो फाइनल एग्ज़ाम जब देते हैं अपने स्कूल का तो बहुत अच्छे मार्क्स वो लाते हैं, बहुत ज़्यादा अच्छे मार्क्स होते हैं उनके, टॉप करते हैं क्लास में और इनकी कॉपी बहुत ज़्यादा साफ़ होती है। इनकी कॉपी को वहाँ के जो प्रिंसिपल रहते हैं वो नोटिस बोर्ड पर डिस्प्ले कर देते हैं। कोई भी इंसान इनकी कॉपी में एक माइनर सी भी मिस्टेक नहीं निकाल सकता था, इतने ज़्यादा साफ़ थी इनकी कॉपी। इसके बाद ये सत्रह साल की उम्र तक ये बहुत ज़्यादा मार्क्सिस्ट एजुकेशन को और उनके रेवोल्यूशनरी लिटरेचर को पढ़ चुके थे और अपने जो लेज़र टाइम में जब वो आराम करते थे उस वक्त वो स्टडी ऑफ सोशल वर्क्स किया करते थे। सोशल वर्क्स जो भी थी उनकी स्टडी किया करते थे, एंगल्स एंगल्स हेगल्स, इन सब के बारे में पढ़ते थे। लेकिन वो कम्युनिज्म सोशलिज्म की तरफ ज़्यादा पढ़ झुकाव उनका था, जिसकी वजह से उनकी स्कूल की जो पढ़ाई थी उनके लिए बहुत इरिटेटिंग थी। 1887 में इनके भाई को मार दिया जाता है। 1887 में कुछ लोग कोशिश करते हैं रशिया के कुछ लोग के ज़ार ज़ार को मार डालें, अलेक्जेंडर सेकंड जो रहते हैं उनको मार डालने की कोशिश करते हैं और वो बम फेंकना चाहते हैं उनके पैलेस में, क्योंकि अलेक्जेंडर सेकंड से वो लोग बहुत ज़्यादा परेशान रह परेशान होते हैं और वो कैपिटलिस्ट कैपिटलिज्म लाना चाहते हैं जो लोगों को पसंद नहीं था। तो कुछ लोग बम फेंकना चाहते थे, उनमें एक भाई भी थे इनके, लेनिन के भाई थे अलेक्जेंडर, वो पकड़ लिए जाते हैं और फिर इनको वहाँ पर इनको मार दिया जाता है, एग्जीक्यूट कर दिया जाता है। 1887 में यह यूनिवर्सिटी ऑफ कज़ान चले जाते हैं with the intention of studying law, law पढ़ने के लिए कज़ान चले जाते हैं। वहाँ पर जब ये कज़ान जाते हैं यूनिवर्सिटी में तो वहाँ के जो स्टूडेंट्स रहते हैं वो ज़ार से बहुत ज़्यादा नाखुश रहते हैं, वो भी रेवोल्यूशन करना चाहते हैं और वो बार बार हंगामा किया करते थे। तो जब ये गए वहाँ पर एक हफ्ते बाद ये भी हंगामे में शरीक हो गए और फिर पुलिस ने इनको पकड़ लिया, लोगों जो स्टूडेंट्स थे उन्हें पकड़ लिया, इनको भी पकड़ लिया। ये बस वहाँ पर एक महीने तक ही रहे, इसके बाद इन्हें बैनिश कर दिया जाता है। इनकी लॉ की पढ़ाई जो यूनिवर्सिटी कैरियर रहता है सिर्फ एक महीने का ही होता है। इसके बाद इनको कोकुशिंको, जहाँ इनकी मदर इनकी मदर जहाँ से बिलोंग करती हैं कोकुशिंको, वहाँ पर इनको भेज दिया जाता है, बैनिश कर दिया जाता है। लेकिन बैनिशमेंट की वजह से इनकी पढ़ाई बर्बाद नहीं होती है, इनका जो डिज़ायर होता है नॉलेज हासिल करने का वो बर्बाद नहीं होता है और वो ना ही उनका यूनिवर्सिटी क्वालिफिकेशन बर्बाद होती है। वो ट्राई करते हैं कि अपनी पढ़ाई को आगे करें, वो फिर से कज़ान में एडमिशन लेना चाहते हैं या फिर किसी और यूनिवर्सिटी में चाहते थे एडमिशन मिल जाए। अगर किसी और यूनिवर्सिटी में भी नहीं मिल रहा एडमिशन तो चाहते थे बाहर चले जाएं, किसी और कंट्री में जाकर पढ़ाई करें। 1890 में फाइनली उनको परमिशन दे दी जाती है लॉ एग्जामिनेशन को कंप्लीट करने के लिए सेंट पीटर्सबर्ग यूनिवर्सिटी में। इनकी जो मदर रहती हैं मारिया, वो बहुत ज़्यादा कोशिश करती हैं, एजुकेशन से जुड़ी रहती हैं। इनके फादर जो रहते हैं एजुकेशन सर्विस में रहती हैं, उनकी विडो रहती हैं मारिया, तो जिसकी वजह से ये सिफारिश करती है लेनिन की सेंट पीटर्सबर्ग यूनिवर्सिटी में और इनको एडमिशन मिल जाता है। एग्ज़ाम देने के लिए बिठाया जाता है इनको और वो यहाँ पर लॉ का एग्ज़ाम देते हैं और वहाँ पर अच्छे मार्क्स अचीव कर लेते हैं। ये लॉ के अलावा इन्होंने अपना टाइम मार्क्सियन फिलोसफी और इकोनॉमिक्स पर भी ध्यान दिया, जो ये पहले से ही पढ़ते आ रहे थे। स्कूल के दिनों से मार्क्सियन फिलोसफी और इकोनॉमिक्स पढ़ते आ रहे थे, यूनिवर्सिटी में भी इन्होंने पढ़ा। अब 1891 में ये बैनिशमेंट से इमर्ज होते हैं, इनका बैनिशमेंट ख़त्म होता है और ये फिर एक नया इंसान लेनिन के अंदर उभर कर आता है। लेकिन अब तक इन्होंने अपना नाम लेनिन नहीं रखा, अब तक ये उलियानोव ही इनको कहा जाता था, व्लादिमीर इलीच उलियानोव इनका असली नाम था, तो इनको उलियानोव ही कहा जाता था या वोलोदिया कहा जाता था। इन्होंने अभी तक नाम अपना लेनिन नहीं रखा है। तो बैनिशमेंट के बाद ये उभरते हैं, लॉ डिग्री इन, इनको मिलती है और ये इनके अंदर मार्क्सिस्ट बिलीफ भी पैदा हो चुका रहता है। फिर इसके बाद ये समारा चले जाते हैं एक सीनियर बैरिस्टर के पास काम करने के लिए एज अ असिस्टेंट, और वहाँ पर एक साल से ज़्यादा वक्त तक ठहरते हैं। उसके बाद वहाँ पर इनका मन नहीं लगता है। 1893 में ये सेंट पीटर्सबर्ग चले जाते हैं और खुद को बार खुद को बार से जोड़ लेते हैं। Work at bar for livelihood and compelling urge within him toward socialist activity proved as incompetent. तो उनके अंदर जो थी ये बार से खुद को जोड़ तो लेते हैं, बार से जुड़ने के बाद ये अपने लाइवलीहुड के लिए जीते हैं, लेकिन इनके अंदर जो उमंग रहता है कि वो जिएंगे सोशलिस्ट वर्क के लिए, वो सोशलिस्ट वर्क काम सोशलिस्ट वर्क करेंगे, किसानों की मज़दूरों की मदद करेंगे, ये जो उनके अंदर अर्ज रहता है, तो इन्हें बार का काम करना अच्छा नहीं लगता है, एज अ लॉयर इन्हें रहना अच्छा नहीं लगता है और छोड़ देते हैं वो काम भी। तो thus at the age of twenty three he stands in Saint Petersburg. तो तेईस साल की उम्र में वो सेंट पीटर्सबर्ग में ही रहते हैं। अपने जो सारे काम रहते हैं ना छोटे मोटे, जो ऑर्डिनरी उनका एम्बिशन था, वो सब कुछ छोड़ देते हैं, सेट असाइड अलग कर देते हैं और इरादा करते हैं कि अब हम अब मैं रूलिंग वर्किंग क्लास के लिए लड़ूंगा और रूलिंग क्लास को उखाड़ कर फेंकूंगा। To look at the world through the eyes of the workers, पूरी दुनिया की तरफ वर्कर्स के लिए ही देखते हैं और ख़ुद को ये समझते हैं कि मैं बना हूँ तो वर्कर्स के लिए ही बना हूँ, और उनके दर्द को अपना दर्द समझते हैं लेनिन, और फिर उन्हें उनका हक दिलाना ही इनका मकसद हो जाता है लेनिन का। तेईस साल की उम्र में इन्होंने ऐसा इरादा किया। और ये भी कहा जाता है कि जब इनके भाई को 1887 में मारा गया तब इन्होंने इरादा किया था कि मैं रशियन एम्पायर को बर्बाद कर दूंगा, और इन्होंने फाइनली 1917 में किया, ऐसा कुछ लोग मानते हैं।
Among his earliest contact in the city were Nadezhda Krupskaya Konstantinovna and Leonid Krasin. तो जब ये सेंट पीटर्सबर्ग में गए थे तो यहाँ पर दो लोगों से सबसे पहले मिलते हैं, वो रहती है नदेज्दा क्रुप्स्काया और नदेज्दा क्रुप्स्काया कॉन्स्टेंटिनोवा और लियोनिड क्रासिन। नदेज्दा क्रुप्स्काया कॉन्स्टेंटिनोवा से बाद में ये शादी भी करते हैं। 1881 में ज़ार अलेक्जेंडर का असैसिनेशन हो जाता है। मिलिटेंट टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशन उन ने उनका असैसिनेशन कर दिया होता है, जिसने अपना नाम द पीपल्स विल रखा होता है और इसमें रशियन इंटेलेक्चुअल्स रहते हैं। Russia Russian tsar Alexander second के बाद अलेक्जेंडर थर्ड बनते हैं ज़ार, और वो 1889 तक रहते हैं। 1889 के बाद ज़ार निकोलस बनते हैं। तो socialist ideas as formulated in the system of Marx and groups of socialist democrats had formulated to spread those ideas. तो उन लोगों के अंदर जिन्होंने ये द पीपल्स विल बनाया था, उनके अंदर मार्क्स के आइडियाज़ पूरी तरीके से एब्जॉर्ब था। उन्होंने मार्क्सिस्ट आइडिया को उन्होंने अपनाया था और वो चाहते थे सोशल डेमोक्रेट्स वो खुद को कहते थे और सोशलिस्ट बने हुए थे। The old terrorist movements members called themselves the socialist revolutionary. अब ये जो टेररिस्ट जो थे 1881 में इन्होंने मार दिया था अलेक्जेंडर सेकंड को, ये खुद को सोशलिस्ट रेवोल्यूशनरी कहा कहते थे। And maintain the individual act of terror as the political method. और ये जो टेरर करते थे, लोगों को मारते थे, ब्लैकमेल किया करते थे, जबरन वसूली किया करते थे, <laughs> ये खुद को ये कहते थे कि हम जो टेरर का काम कर रहे हैं ये टेरर नहीं, ये पॉलिटिकल मेथड है हमारा, हम पॉलिटिशियन हैं, हम वर्कर्स के लिए काम कर रहे हैं। तो लेनिन खुद को सोशल डेमोक्रेट्स इन लोगों से जोड़ लेते हैं without any hesitation and speedily became one of their foremost controversialist against the conservatism of the tsar. Social democrat से लेनिन खुद को जोड़ लेते हैं और बहुत ही ज़्यादा ज़ार के अगेंस्ट बोलने लगते हैं। जो ज़ार का कंजर्वेटिज्म था उसके अगेंस्ट बोलने लगते हैं लेनिन, और एक नया चेहरा इनका उभर कर आता है। Some of their works pass to authorities as legal and was permitted. अब जो सोशल डेमोक्रेट्स जो काम किया करते थे, न्यूज़पेपर और पैम्फलेट्स जो छापते थे और बांटते रहते थे लोगों के, रशियंस लोगों के पास, जो वर्कर्स थे, पीजेंट्स थे, लेबर थे, इनको बांटते रहते थे। तो सबसे पहले जो इनका वर्क जो था, जो पैम्फलेट, जो न्यूज़पेपर, जो मैगजीन थी, वो पहले अथॉरिटी के पास जाती थी और अथॉरिटी उसको दे देखती थी और फिर परमिट करती थी। अगर वो वो इसको लीगल कहती थी, ये लीगल है, तभी वो इजाज़त देती थी छापने के लिए, छाप कर दूसरे लोगों को बांटने के लिए। और कभी-कभी वो रिजेक्ट कर देती थी, लीगल बता देती थी अथॉरिटी।
लेनिन ने कहा कि भाई ये तो बहुत मुश्किल का काम हो गया, ये काम पहले अथॉरिटी के पास जा रहा है, फिर वो डिसाइड कर रही है लीगल है या इलीगल है, फिर उसके बाद परमिशन दे रही है और परमिशन नहीं दे रही है। तो उन्होंने कहा कि अब मैं इलीगल काम करूँगा, अंडरग्राउंड इलीगल काम करूँगा। और फिर वो अपना इलीगल काम करना शुरू कर देते हैं, अंडरग्राउंड इलीगल काम करते हैं, चुपके चुपके लोगों को प्रोवोक करते रहते हैं ज़ार के अगेंस्ट, रशियन एम्पायर के अगेंस्ट। उसके बाद वो स्विट्ज़रलैंड चले जाते हैं, जहाँ पर स्विट्ज़रलैंड में सोशल डेमोक्रेट्स के कुछ लोग रहते हैं। वहाँ पर जाते हैं, उन लोगों से मुलाकात करते हैं और कहते हैं कि तुम स्विट्ज़रलैंड में जो रशियन हैं और उनको भी बताओ कि भाई ज़ार हमारे साथ गलत कर रहा है, उन्हें भी ज़ार के अगेंस्ट लाओ ताकि हम रेवोल्यूशन करें। उस और फिर स्विट्ज़रलैंड के बाद फ्रांस चले जाते हैं। फ्रांस में ये मार्क्स के जो कार्ल मार्क्स के जो सन इन लॉ हैं पॉल लेफ्रागुअल, उनसे मिलते हैं। और फिर उसके बाद ये he stayed in Swiss health spa before travelling to Berlin. Berlin आने से पहले बर्लिन आने से पहले ये स्विस हेल्थ स्पा में रुकते हैं। फिर इसके बाद ये बर्लिन जाते हैं, उसके बाद ये Russia चले जाते हैं। और जब ये Russia जाते हैं, he travel to various cities distributing literature to striking workers. जो वर्कर्स हड़ताल कर रहे होते हैं Russia में के अलग अलग शहरों में, ये उनके पास जाते हैं और अपना जो काम रहता है, पेम्फलेट्स, लिटरेचर, मैगजीन्स, ये सब उन लोगों को देते हैं जो लोग हड़ताल कर रहे होते हैं। और ये पैम्फलेट्स, मैगजीन्स, ये सब इन्होंने जाकर स्विट्ज़रलैंड में, फ्रांस में, बर्लिन में छापा होता है, क्योंकि Russia में कर नहीं, छाप नहीं सकते थे ना, इसलिए। He was charged with sedition among forty activities activist. अब जब ये अथॉरिटी को पता चलती है कि भाई लीगल काम हो रहा है और ये सोशल डेमोक्रेट्स लोगों को हमारे अगेंस्ट प्रोवोक कर रहे हैं, इलीगल काम कर रहे हैं, तो वो गिरफ्तार करने लगते हैं, अरेस्ट करने लगते हैं रशियंस को, जो सोशल डेमोक्रेट्स के लोग रहते हैं उनको अरेस्ट करने लगते हैं। वो चालीस एक्टिविस्ट को अरेस्ट कर लेते हैं, जिसमें से लेनिन भी थे। फिर वो सॉलिटरी कन्फाइनमेंट कन्फाइनमेंट में एक साल तक रुकते हैं। He spent his term of imprisonment in solitary confinement, एक साल तक सॉलिटरी कन्फाइनमेंट में रहते हैं। उसके बाद he proceeded to prepare for his book the development of capitalism in Russia. अब जब वो इम्प्रिजनमेंट में, जब वो जेल में बंद रहते हैं तो अपने book the development of capitalism in Russia इसको लिखते हैं। और उनका जो इम्प्रिजनमेंट रहता है वो एक साल तक रहता है। उसके बाद जो ज़ार रहते हैं Alexander second was ready to pronounce sentence, वो सेंटेंस देते हैं, वो सज़ा सुनाते हैं और इनको साइबेरिया एग्जाइल कर दिया जाता है। एक साल तक ही जेल में रहते हैं, इसके बाद इन्हें साइबेरिया एग्जाइल कर दिया जाता है। साइबेरिया रशिया का वो पार्ट है जो एशिया के अंदर आता है, रशिया का वो पार्ट जो एशिया के अंदर आता है। बीच में यूराल पर्वत होता है, यूराल पर्वत के वेस्ट ईस्ट में जो पार्ट होता है रशिया को साइबेरिया कहलाता है। वहाँ पर इनको एग्जाइल कर दिया जाता है। जब ये एग्जाइल वहाँ पर कर दिए जाते हैं 1893 में, 1893 में जब ये एग्जाइल कर दिए जाते हैं 3 साल के लिए, तो कुछ वक्त के बाद ऊफा में जो इनकी जो गर्लफ्रेंड रहती हैं नदेज्दा क्रुप्स्काया, उनको अरेस्ट कर लिया जाता है, क्योंकि ये वहाँ पर लोगों को, ये एक्टिविस्ट बन जाती हैं और वहाँ पर जो लोग रहते हैं ऊफा में उनको ज़ार के अगेंस्ट प्रोवोक करती हैं और पैम्फलेट्स वो भी बांट रही होती हैं जो एंटी इंपीरियलिज्म होता है। उनको अरेस्ट कर लिया जाता है, उनको एग्जाइल किया जाता है, लेकिन वो कहती हैं कि मुझे भी साइबेरिया भेज दो लेनिन के पास, तो इन्हें लेनिन के पास भेज दिया जाता है और ये भी साइबेरिया पहुंच जाती है। और साइबेरिया में जिस जगह पर ये लोग रुकते हैं वहाँ पर जो नदेज्दा क्रुप्स्काया हैं उनकी मदर भी आ जाती हैं, तो ये तीनों लोग साथ में ही रहते हैं। वहाँ पर लेनिन अपना वक्त कभी बोटिंग किया करते थे, फिशिंग किया करते थे, जो और लोग थे साइबेरिया में उनके से बातें किया करते थे, उनसे घूमते रहते थे, शतरंज खेलते थे। और जो फार्मर्स जो थे, जो किसान थे, वर्कर्स जो थे, उनको बताते थे, उनको मार्क्सिस्ट जो फिलॉसफी थी वो समझाते रहते थे। इस तरीके से उन्होंने अपना पूरा जो 3 साल था बहुत अच्छे से यूटिलाइज़ किया, एंजॉय भी किया। इसके बाद इसी बीच में वो 25 साल के हो जाते हैं, तो ट्वेंटी फिफ्थ जब उनका बर्थडे होता है तो इनके एक दोस्त आते हैं इनको गिफ्ट देने, लेकिन ये जब 25 साल के रहते हैं वो देखते हैं तो उन्हें 35, इनके फ्रेंड को 35 साल के लगते हैं, क्योंकि ये एज से बहुत ज़्यादा बड़े लगते हैं, बहुत ज़्यादा कमज़ोर हो जाते हैं Lenin. In January 1897 he he proceeded to Siberia. Sorry, वो 1897 में साइबेरिया जाते हैं Lenin. In 1898 a conference held in Minsk. अब 1897 में तो ये साइबेरिया रहते हैं, मैंने 1893 बोल दिया था, सॉरी, 1897 में साइबेरिया रहते हैं। 1898 में मिन्स्क में कॉन्फ्रेंस होती है जिसमें लेनिन नहीं होते हैं। ये सोशल डेमोक्रेसी कॉन्फ्रेंस रखते हैं जिसमें सिर्फ 8 या 9 लोग रहते हैं, अटेंड करते हैं उसको, और वहाँ पर Russian socialist, Russian social democratic labour party का गठन होता है और रे-, रेबोचे गाजेता जो रहते हैं उनको पार्टी ऑर्गन बनाया जाता है।
रबोचे गजेता को पार्टी ऑर्गन बनाया जाता है। During exile he read philosophy of Hegel, Kant, Pushkin, Lermontov and he also read fiction of Turgenev, Tolstoy, Chernyshevsky. तो एग्जाइल के वक्त वो हेगल, कैंट, पुश्किन, लेरमोंटोव की फिलॉसफी पढ़ते हैं। इसके अलावा फिक्शन भी पढ़ते हैं जैसे तुर्गेनेव, टॉल्स्टॉय एंड चेतनिश चेतनिशेव्स्की। ये रशियन नाम भी ऐसे होते हैं जो प्रोनाउंस करने मुश्किल होते हैं। He completed the book the development of capitalism in Russia. तो जो ये इम्प्रिजनमेंट में जो बुक लिख रहे होते हैं the development of capitalism in Russia, वो एग्जाइल में ये कंप्लीट कर लेते हैं और फिर उसके बाद वो the task of social democrats ये लिखना शुरू कर देते हैं। फिर the task of social democrats ये लिखना शुरू कर देते हैं और क्रुप्स्काया के साथ मिलकर, इनकी जो गर्लफ्रेंड रहती हैं नेदेज्दा क्रुप्स्काया कॉन्स्टेंटिनोवा, उनके साथ मिलकर ये हिस्ट्री ऑफ ट्रेड यूनियनिज्म इसका ट्रांसलेशन करते हैं रशियन में, इंग्लिश टू रशियन में इसका ट्रांसलेशन करते हैं। इन फरवरी नाइनटीन ज़ीरो ज़ीरो, उन्नीस सौ में, फरवरी उन्नीस सौ में उनका एग्जाइल ख़त्म होता है और four hours he had been prevented from participating in Russian socialist movement. चार साल तक उन्हें प्रिवेंट कर दिया जाता है, मना होता है उनका कि वो किसी सोशलिस्ट मूवमेंट में शरीक नहीं होंगे। चार साल तक वो सेंट पीटर्सबर्ग भी नहीं जाएंगे। तो उस वक्त नाइनटीन हंड्रेड में जब इनका एग्जाइल ख़त्म होता है उस वक्त इन्होंने अपना नाम लेनिन रखा था, एन लेनिन। तब से इससे पहले तक वो उनको लेनिन नहीं, लेनिन नाम से इनको नहीं बोला जाता था। वैसे ये नाम भी बहुत चेंज किया करते थे। जब पेरिस में थे उस वक्त भी इन्होंने अपना नाम चेंज किया था, स्विट्ज़रलैंड में, बर्लिन में नाम भी चेंज करते थे। और ये बहरूपिये भी बहुत बड़े थे, बहुत ज़्यादा अपना रूप भी धारण करते रहते थे और लोग इन्हें पहचान भी नहीं पाते थे। स्विट्ज़रलैंड में जिस घर में रुके हुए थे वहाँ के लोगों ने इन्हें पहचाना ही नहीं, क्योंकि इन्होंने जो अपना भेष बनाया हुआ था लोगों ने पहचाना नहीं कि इनका असली रूप क्या है, यह लेनिन है, कोई इन्हें जानता नहीं था। तभी तो ये इतने बड़े रेवोल्यूशनरी बने। तो this is the end of the video. लेकिन एक वर्ड है लाल सलाम, कम्युनिस्ट जो है लाल सलाम अक्सर ही बोलते हैं। तो लाल सलाम का मतलब क्या होता है? एक कोड था रशियन सोवियत यूनियन में, एक कोड था लाल सलाम, जो रशियन जो थे लाल सलाम यानी क्रासनी सल्यूता, रशियन में लाल सलाम को क्रासनी सल्यूता बोला जाता है, रेड सल्यूट, क्रासनी मतलब रेड होता है, तो जिसका मतलब होता है रेज्ड फिस्ट, जो मुट्ठी उठाकर बोलते हैं ना हल्ला बोल, वो होता है लाल सलाम, वो क्रासनी सल्यूता, वो कोड था उसको रिप्रेजेंट करने के लिए।
तभी से लाल सलाम को कम्युनिस्ट वर्ड यूज़ करते हैं। तो this is end of the video. अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करिए, शेयर करिए, सब्सक्राइब करिए। जय हिंद। मैं भी बोलता हूँ लाल सलाम। Thank you and have a very good day.